Hello everyone, good evening. आज की शाम के लिए तैयार करेंगे हम dahi ke kabab, जिसके लिए लेंगे हम आधा किलो दही, कटी हुई कुछ सब्जियां, मटर के दाने, नमक, लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, भुना हुआ बेसन। इसकी जगह हम सत्तू भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चिवड़ा, इसकी जगह हम ओट्स भी ले सकते हैं, कटी हुई अदरक, धनिया और मिर्चा। कबाब बनने के बाद उसे लपेटने के लिए लिया है मैंने मैदा। शुरू करते हैं हम dahi ke kabab बनाना की विधि। गाढ़े दही को मैंने चार पाँच घंटे पूर्व एक मलमल के कपड़े में डाल के टांग दिया था, जिससे ये पानी निकला है। ये पानी बहुत ही पौष्टिक होता है। इससे हम अन्य भी रेसिपीज तैयार कर सकते हैं, आटा गूंद सकते हैं, कढ़ी बना सकते हैं और इसमें नमक, मिर्च एंड मसाले मिला के छाछ की तरह से पी भी सकते हैं। हमने देखा कि मलमल के कपड़े में भिगोया ये दही इस प्रकार से हो चुका है। इसको मैंने इस बाउल में निकाल लिया है। इसमें मैं भुने हुए चने का या बेसन का पाउडर डालूंगी। ये पाउडर हम इसलिए डालते हैं कि यदि इस दही में थोड़ा सा भी पानी हो तो वह इस पाउडर के द्वारा सोख लिया जाए। भुने हुए चने में या सत्तू में पानी एब्जॉर्ब करने की बहुत ही ज़्यादा क्षमता होती है। इसमें मैंने मिलाया, मैंने आधा ही किलो दही से बनाया है, इसलिए ये मेरा मटेरियल कम है, इसलिए मैं थोड़ी सी ही धनिया, एक कटी मिर्चा छोटी, कटी हुई अदरक डालूंगी, थोड़े से अदरक, थोड़ी सी गाजर, थोड़ी सी Shimla mirch जो मैंने अच्छे से चॉप कर ली थी, इसमें मिला दूंगी। बाकी चॉप की हुई गाजर और मिर्चा को, Shimla मिर्चा को मैं फ्रीज़र में टाइट एयर टाइट डिब्बे में बंद करके रख लेती हूँ, जो कभी अगली रेसिपी में काम आती है। यदि इन्हें काटते समय कभी उंगली कटने का डर हो तो हम अपनी उंगलियों पे छोटे साइज़ के बैलून्स को भी चढ़ा सकते हैं। इससे कटिंग के टाइम पे हमारी उंगलियां सेफ रहती हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। इसमें मैंने छोटी इलायची एक इसे कूच लिया था, पिंच ऑफ काली मिर्च, एक लौंग छोटी मिला ली, नमक हाफ टी स्पून, क्योंकि मेरा मटेरियल कम है, हम उसी अनुसार से अपने मसालों को ऐड करेंगे। हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इस डो को चिकना कर लेंगे। मेरा ये डो कबाब बनाने के लिए बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार हो गया है। दही बहुत ही फाइन तरीके से छन गया था, इसमें मुझे Chivra डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अब आइए हम कबाब बनाते हैं। हथेलियों को हमने तेल की सहायता से थोड़ा चिकना किया। अपने गोला बनाते हुए कबाब बनाने शुरू करें। इस प्लेट में मैंने मैदा लिया था, मैदे को हल्का हल्का लगा लेंगे। हालांकि मेरा डो इतना अच्छा तैयार हुआ है कि इसमें मैदे की भी ज़रूरत नहीं दिख रही है। आपका यदि ढीला हो जाता है तभी आप इसमें मैदा लगाइएगा, अन्यथा ज़रूरत नहीं रहती है। मैंने तवे पर तेल डाल के गरम कर लिया। तेल अब गरम हो चुका है। मैं अपने कबाब को शैलो फ्राई करके ही खिलाना पसंद करती हूँ, क्योंकि ज़्यादा तेल बच्चों की सेहत के लिए, किसी की भी सेहत के लिए हानिकारक होता है। वैसे आपकी मर्जी, यदि आपने बेसन के घोल बना के उसकी कोटिंग करी तो आप इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं।
इसे हम लो से मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। ये एक तरफ से गुलाबी हो चुके हैं, सुनहले हो चुके हैं। इसको हमने स्पैचुला से धीरे धीरे पलट लिया। मैं हमेशा दो मेंबर्स के लिए ही बनाती हूँ क्योंकि मेरी छोटी सी फैमिली है। आप इसी मेज़रमेंट को ध्यान रखते हुए अपने फैमिली मेंबर्स के अनुसार घटा या बढ़ा सकते हैं। ये कबाब गोल्डन हो चुके हैं, इसका खुशबू आने लगी है, बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। आइए हम इनको सर्व करने की तैयारी के लिए बढ़ें।
dahi ke kabab तैयार हैं। इसे हम हरी चटनी के साथ खिला रहे हैं। आप इसे सॉस, इमली की मीठी चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। आइए मैं आपको एक कबाब तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना क्रिस्पी, ऊपर की कोटिंग क्रिस्पी, बीच से मुलायम, बिल्कुल मक्खन या रुई की तरह कह सकते हैं। खाने में भी बहुत अच्छे होंगे। किसी भी उम्र के लोग इसे खा सकते हैं, बूढ़े हों, बच्चे हों, जवान हों। तो आइए आज एंजॉय करते हैं शाम की चाय के साथ dahi ke kabab.